लाल किताब के अंदर शनि को पापी ग्रहों का राजा कहा गया है, इसीलिए इनके उपाय भी बड़े अलग होते हैं और उन लोगों को विशेष तौर पर ये उपाय करने चाहिए जिनके ऊपर शनि की महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा, शनि के ढैया, साढ़े साती या गोचर किसी भी प्रकार से परेशान कर रहा हो। लेकिन एक इंस्ट्रक्शन है कि किसी ज्योतिषाचार्य की नज़र में उपाय करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। उपाय कौन से, ध्यान से समझ लीजिए। महीने में किसी एक शनिवार को या हर शनिवार तवा या चिमटा किसी मजदूर आदमी को दान दें। दूसरा उपाय, हर मंगलवार शनिवार मजदूरों को आप खाना खिलाएं। तीसरा उपाय, मछलियों को आटे की गोलियां खिलाएं या फिर आप मछली वाले से मछलियां लेकर के किसी नदी नहर में छोड़ाएं जिससे उनको जीवन मिले। इससे अगला उपाय, अपने वजन के दसवें हिस्से के बराबर लोहा किसी मजदूर आदमी को दान दें। यदि मकान बनाने के बाद संतान को कोई तकलीफ आ गई है, बच्चों की पढ़ाई लिखाई या आपकी सेहत में समस्या आ रही है, तो आपको किसी मंदिर की कंस्ट्रक्शन में अपना पैसा दान जरूर देना चाहिए। और आखिरी उपाय, किसी भी दिव्यांग या ब्लाइंड व्यक्ति की सेवा करना, उनको अन्न का दान करना, उनके भोजन का प्रबंध करने से भी शनिदेव आपको अच्छा फल देने लग जाते हैं या बुरे फल में कमी होने लगती है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा।